नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Steno Help PP में। दोस्तों, आप सभी की आगामी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए स्पेशल डिक्टेशंस आप सभी के लिए लाया जा रहा है, जिसमें हम स्पीड रखेंगे 90 वर्ड पर मिनट से लेके 110 वर्ड पर मिनट तक। इसकी जो सीमा है वो कुछ नहीं रहेगी, अर्थात मतलब इतने मिनट तक कुछ स्पेसिफाइड नहीं है। जो भी ये शब्द रहेंगे, जो भी ये डिक्टेशन रहेगा, वो माननीय प्रधानमंत्री महोदय द्वारा जो लोकसभा में अपने वक्तव्य कहे गए हैं उस पर आधारित ये पूरी चीज़ डिक्टेशंस रहेंगी। तो आप डिक्टेशन को लिखने के लिए रेडी रहिएगा। डिक्टेशन को हम स्टार्ट करेंगे ठीक तीन सेकंड के बाद। माननीय अध्यक्ष महोदय, आज मैं आपके बीच देश के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक विषय पर जानकारी देने के लिए विशेष तौर पर उपस्थित हूँ। यह विषय करोड़ों देशवासियों की तरह ही मेरे हृदय के भी करीब है और इस पर बात करना मैं अपना बहुत बड़ा सौभाग्य समझता हूँ। यह विषय श्री राम जन्मभूमि से जुड़ा हुआ है। यह विषय अयोध्या में श्री राम जन्म स्थली पर भगवान श्री राम के भव्य मंदिर निर्माण से जुड़ा हुआ है। माननीय अध्यक्ष महोदय, 9 नवंबर 2019 को मैं करतारपुर साहब कॉरिडोर के लोकार्पण हेतु पंजाब में था। गुरु नानक देव जी का 550वां प्रकाश पर्व था। बहुत ही पवित्र वातावरण था। उसी दिव्य वातावरण में मुझे देश की सर्वोच्च अदालत द्वारा श्री राम जन्मभूमि विषय पर दिए गए ऐतिहासिक फैसले के बारे में पता चला था। इस फैसले में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि श्री राम जन्मभूमि के विवादित स्थल के भीतरी और बाहरी आंगन पर रामलला विराजमान का ही स्वामित्व है। माननीय अध्यक्ष जी, माननीय उच्चतम न्यायालय ने अपने आदेश में यह भी कहा था कि केंद्र और राज्य सरकार आपस में परामर्श करके सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को पाँच एकड़ जमीन आवंटित करें। माननीय अध्यक्ष जी, मुझे आज इस सदन को, पूरे देश को यह बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि आज सुबह केंद्रीय मंत्री मंडल की हुई बैठक में सुप्रीम कोर्ट के आदेशों को ध्यान में रखते हुए इस दिशा में महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं।
मेरी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार श्री राम जन्म स्थली पर भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के निर्माण के लिए और इससे संबंधित अन्य विषयों के लिए एक वृहद योजना तैयार की है। सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के अनुसार एक स्वायत्त ट्रस्ट श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट का नाम होगा। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ का गठन करने का प्रस्ताव पारित किया गया है। यह ट्रस्ट अयोध्या में भगवान श्री राम की जन्म स्थली पर भव्य और दिव्य श्री राम मंदिर के निर्माण और उससे संबंधित विषयों पर निर्णय लेने के लिए पूर्ण रूप से स्वतंत्र होगा। माननीय अध्यक्ष जी, माननीय सर्वोच्च अदालत के आदेशानुसार गहन विचार विमर्श और संवाद के बाद अयोध्या में पाँच एकड़ ज़मीन सुन्नी वक्फ बोर्ड को आवंटित करने का अनुरोध उत्तर प्रदेश सरकार से किया गया। इस पर राज्य सरकार ने भी अपनी सहमति प्रदान कर दी है। माननीय अध्यक्ष जी, भारत की प्राण वायु में, भारत के आदर्शों में, भारत की मर्यादाओं में भगवान श्री राम की महत्ता और अयोध्या की ऐतिहासिकता से, अयोध्या धाम की पवित्रता से हम सभी भली भांति परिचित हैं। अयोध्या में भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के निर्माण, वर्तमान और भविष्य में राम लल्ला के दर्शन करने के लिए आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या और उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा एक और महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया है। मेरी सरकार ने फैसला किया है कि अयोध्या कानून के तहत अधिग्रहित संपूर्ण भूमि जो लगभग 67.703 एकड़ है और जिसमें भीतरी और बाहरी आँगन भी सम्मिलित है, उसे नवगठित श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र को हस्तांतरित किया जाए। माननीय अध्यक्ष महोदय 9 नवंबर को राम जन्मभूमि पर फैसला आने के बाद सभी देशवासियों ने अपनी लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं पर पूर्ण विश्वास जताते हुए बहुत ही परिपक्वता का उदाहरण दिया था।
मैं आज सदन में देशवासियों के इस परिपक्व व्यवहार की भूरी भूरी प्रशंसा करता हूँ। माननीय अध्यक्ष जी, हमारी संस्कृति, हमारी परंपराएँ हमें वसुधैव कुटुंबकम और सर्वे भवन्तु सुखिनः का दर्शन देती हैं और इसी भावना के साथ आगे बढ़ने की प्रेरणा भी देती हैं। हिंदुस्तान में हर पंथ के लोग, चाहे वह हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, बुद्ध, पारसी और जैन हो, हम सभी एक वृहद परिवार के ही सदस्य हैं। इस परिवार के हर सदस्य का विकास हो, सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्ध बने, देश का विकास हो, इस सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर चल रही है। आइए इस ऐतिहासिक क्षण में हम सभी सदस्य मिलकर अयोध्या में भगवान श्री राम धाम के जीर्णोद्धार के लिए भव्य राम मंदिर के निर्माण के लिए एक स्वर में अपना समर्थन दें। स्टॉप। दोस्तों, आशा करते हैं कि ये डिक्टेशन आप सभी लोग लिख पाएंगे। स्पीड में अच्छा खासा फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिला होगा। नहीं लिख पाए हैं तो बार बार लिखने का प्रयास करेगा। रही बात इस प्रकार के डिक्टेशनों की आने की संभावनाएं जो विगत वर्षों में देखा जा रहा है, तो ऐसा डिक्टेशंस आ रहे हैं और पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आ सकती है, तो आप लोग तैयारी अच्छे से करते रहिएगा। होपफुली अगर कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग हमारी जो नई बुक है उससे हमने लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रखी है, उस बुक से जाके आपको स्पीड बिल्डअप में हेल्प मिल सकती है। फर्दर कोई भी आपकी कोई प्रॉब्लम्स हैं कमेंट बॉक्स में आप हमसे जुड़ सकते हैं। थैंक यू सो मच. मिलेंगे एक नए डिक्टेशन के साथ, नई वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए चैनल में बने रहिएगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिएगा।